हला सुडेंट्स मेरा नाम दॉक्टर गजंद पुरहीत और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल अगर आप गेट 2025 एक्जाम के लिए अपियर होना चाहते हैं तो अगर आप गेट 2025 एक्जाम डेट रिलीज और नोटिफिकेशन इसका कब आने वाला है और किन-किन प बात करेंगे कि इसका जो ओफिशल वैबसाइट है यह एक्जाम आई एटी रूड की कंड़क्ट करा रहा है 2025 गिट एक्जाम और इसका जो लिंक है वो हमने डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड कर दिया गया है इसका जो वैलिडिटी है वो तीन साल तक होता है मत अ आउंसलिंग में पाटिसेपेट करना है तो तीन साल के अंदर अंदर आप पाटिसेपेट कभी भी कर सकता है इस एक्जाम की जो डेट से वो रिलीस कर दी गई है आई टी रूड की की जो ओफिशल वैबसाट है वहाँ पर आपको इसकी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी गेट एक्जाम 2025 विल बे कंड़क्टेड ऑन 1, 2, 15 and 16 फैबरी और इस एक्जाम डेट की बात करें तो यह जो एक्जाम है यह होने वाला है 1 फैबरी, 2 फैबरी, 15 and 16 फैबरी इसकी जो ओफिशल वैबसेट है वो 25 जून दोजार चूबीस को लाँच हो चुकी थी इस एक्जाम जो होता है, यह online exam होता है, इसमें 65 questions पूछे जाते हैं, 100 marks का यह paper होता है, number of paper यहाँ पे 30 होते हैं, मतलब यहाँ पे physics, chemistry, mathematics, electronics, electrical, mechanical, civil, computer science, अलग-अलग subject में ऐसे 30 subject में conduct कराया जाता है, जो भी subject आप opt करना चाहते हो, जिसमें आप BTEC कर रहे हो, या आप MSC कर रहे हो, उस subject को आ अगर आप mathematics के साथ इस exam को देना चाहते हैं, तो इसमें आप future में M.Tech या PhD आप IIT से कर सकते हैं, गर आप इस exam में अच्छा स्कूर करते हैं, इसके paper pattern की बात करें, यहाँ पे 2 section आते हैं, A section में general aptitude पूछा जाता है, और जो B section हो subject specific होता है, यहाँ पे multiple choice question, multiple select question और numerical answer type की questions प 15 marks का पूछा जाता है, और 72 marks का जो होता है, वो subject specific होता है, खास करके जो student engineering के साथ इस exam को appear कर रहे हैं, और बाकी कुछ subject ऐसे होता है, जिसमें engineering mathematics नहीं पूछी जाती है, और कुछ में पूछी जाती है, engineering के अलावा जिते भी paper हैं, उसके अंदर general aptitude 15 marks का पूछा जाता है, और जो subject specific होता है, वो 85 marks का आता है, जिसे life science है, physics है, chemistry है, mathematics है, ऐसे जो subject ऐसे में engineering mathematics नहीं पूछा जाता है, इस उनिया पे negative marking भी होती है, इसका जो score card है, वो 3 year तक valid होता है, अगर हम eligibility criteria की बात करें, तो अगर आप अपने engineering के 3rd year में है, या आप अपने humanities या science या technology की की कोई दे सकते हैं, क्योंकि किसी भी degree के 3rd year में आप इसके अंदर eligible माने जाते हैं, तो BSC वाला student भी इस exam को दे सकता है, सुन बात करें, combination तो यहाँ पे दो subject आप opt कर सकते हैं, कोई भी दो subject में आप get exam दे सकते हैं, एक में भी दे सकते हैं, और दो subject भी opt कर सकते हैं, उसका जो combination है वो यहाँ पे दे रहाँ, इसका जो link है वो आपको description में प्रोवाइड कर दूँगा, वहाँ पे आपको exact combination मिल जाएगा, क्योंकोंसे दो paper है से जिसमें आप ही exam दे सकते हैं, जो paper की बात करी जाए तो total 30 paper है, जहाँ पर aerospace है, geology है, agriculture है, instrumentation है, architecture है, mathematics है, biomedical है, mechanical है, bio technology, mining है, civil है Metallurgical Engineering है, chemical है, naval है, then computer science है, petroleum है, chemistry है, physics है, data science है, यह भी add हुआ पिछले साली, and production and national engineering है, electronics and communication, statistics है, then electrical है, textile है, environment है, engineering science है, ecology है, humanities है, geomatics है, and life science, इन सभी subject में यह exam conduct करा जाता है, कोई भी एक subject को आप opt कर सकते हैं, एक से जादा subject को भी opt कर सकते हैं, एक से जादा subject को भी opt कर सकते ह इसके career scopes क्या है, इसमें मैंने already एक video upload कर रखा है, जो कि आप IT भी है, यहाँ पर जाके देख सकते हैं, और बहुत जल्दी में एक नया video भी लिखे आने वाला हूँ, इसमें इससे related है, अगर आपका कोई भी doubt है about the get exam, तो आप comment box में मुझसे यहाँ पर पूछ सकते हैं, प Tech Plus PhD integrated program में admission लना चाहते हैं, तो यह best तरीका है, इस exam के थुरू आप जा सकते हैं, इसमें प्लैसमेंट भी होते हैं, प्लैसमेंट भी होते हैं, प्लैसमेंट भी होते हैं, इसमें मैंने एक video भी upload कर रहा है, वह आप जाके देख सकते हैं, अगर आप इसका mathematics के अंदर course चाहत जाएगा, और इसमें यहां पर जो मारा foundation course है, वो भी आपको मिल जाएगा, बाकि अगर आप अपने basics 9, 10, 11, 12 के clear करना चाहते हैं, तो इसमें NCRT का foundation बेच जो है, वो आप join कर सकते हैं, और इसमें इसको मैं free ले रहा हूं live, यह हमारे इसी YouTube चैनल पर रात को 9 से सारे 10 बज सकते हैं, यह मारा telegram इसको join कर लेजे, classes के updates मिलती रहती है, और अगर आप हमारा math care app पर course लेना चाहरा है, तो कैसे आपको course लेना है, इसका video आप यहां पर जाके देख सकते हैं, बागी gate exam पर हमने एक detail video upload कर रखा है, वो आप यहां जाके देख सकते हैं, यहां जाके channel subscribe कर स रखते हैं आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, thank you, bye bye